Hello viewers, welcome back to my YouTube channel, Exclusive Institute. Guys, in our previous video, we taught about head better and then we taught its negative sentences. And today we will learn its interrogative sentences. Aaj हम इसके interrogative means प्रेश्निवाचक sentences के बारे में बात करेंगे. इसमें हम आपको बताएंगे, अगर हमें किसी से question पूछना है, तो हम किस तरह से करेंगे. So, let's see its formula. So, guys, यह रहा इसका formula. So, चलिए देखते हैं इसके sentences. First है, Had I better go to Mumbai in this lockdown? Had I better go to Mumbai in this lockdown? क्या मेरा इस लोगडाउन में मुंबई जाना बहतर होगा? Had I better go to Mumbai in this lockdown? Next है, Had you better go out while running? Had you better go out while running? Suppose, कोई हमारे सामने हैं, वो बाहर जाना जा रहा हैं और बारिश हो रही हैं. तो हम उनसे इसी तरह से पूछते हैं, क्या आपका इस बारिश में बाहर जाना बहतर होगा? क्या आपका इस बारिश में बाहर जाना बहतर होगा? तो हम इस तरह से कहेंगे, Had you better go out while running? Next है हमारा, Had I better start a business with him? Suppose, हम कोई बिजनेस स्टार्ट करने जा रहे हैं और हमने उसमें किसी पार्टनर को ले रखा है, पार्टनर्शिप करनी हैं, तो हम जाहिर सी बाते, पहले advice ही लेते हैं, किसी से क्या मेरा उसके साथ बिजनेस स्टार्ट करना बहतर होगा? तो हम उसे इंग्लिश में इस तरह कहेंगे, Had I better start a business with him? Next है हमारा, Had I better ask him for money? Suppose हमें जरूरत हैं, हमें पैसे चाहिएं किसी से, लेकिन हम पहले सोचते हैं, क्या मेरा उससे पैसे मांगना बहतर होगा? तो हम इस तरह से कहते हैं, Had I better ask him for money? Next है हमारा, Had I better trust him? Had I better trust him? किसी पर भी भरोसा करने से पहले हमें सोचना बढ़ता है, कोई भी काम स्टार्ट करना है, कुछ पूछना है, तो पहले हमारे माइंड में यही question आता है, कि क्या मुझे उस पर भरोसा करना चाहिए? तो हम इस तरह से कहते हैं, Had I better trust him? Next है हमारा, Had you better give this interview? Had you better give this interview? Suppose कोई हमारा friend है, उसे कोई interview देना है, तो वो हमसे आकर पूछता है, मुझे देना चाहिए या नहीं, या फिर वो चाहरा है देना लेकिन हमें कुछ लग रहा है, उसे देना चाहिए या नहीं देना चाहिए वो interview, तो हम इस तरह से कहेंगे, क्या तुम्हारा ये interview देना बहतर होगा, क्या तुम्हारा ये interview देना बहतर होगा, तो हम उसे English में कहेंगे, Had you better give this interview? Had you better give this interview? Next है हमारा, Had I better see that doctor? Had I better see that doctor? Suppose कोई doctor है, और हमें दिखाना है, तो बहुत से लोग कहते हैं, नहीं वो doctor ठीक नहीं है, आप दिखाईए, आपको लगता है कि किसी अच्छे बंदे से हम advice लेनी चाहिए, तो आप किसी अपने close friends से जाकर पूछते हैं, क्या मुझे इस doctor को दिखाना चाहिए, क्या मुझे इस doctor को दिखाना चाहिए, तो हम इस तरह से English में बोल सकते हैं, Had I better see that doctor? Guys, I hope आपको यह chapter हमारा समझाया होगा, इस पर आप अच्छे से practice कीचिए, and हम आप से मिलते हैं, next video में, next chapter के साथ, till then, goodbye, take care.